मास्क न लगाने पर दिल्ली में जुर्माना बढ़कर दो हजार रुपए हो गया लेकिन ये दिल्ली वाले हैं कि अभी भी नहीं मांगती मास्क न लगाने पर बस सुनते जाए इनके बहार ये जनाब इसनाते मास्क नहीं लगाए हुए हैं कि ये देशी आदमी है दिल्ली में कोरोना बेकाबू हो रहा है और दिल्ली के बाजार लोगों से पटे हुए हैं ना तो सोशल डिस्टेंसिंग का खयाल और ना ही मास्क का और तो और मास्क पर बढ़े जर्माने पर भी दिल्ली वाले आग बबूला है और अब जरा उन लोगों के बहानी भी सुन लीजिए जो बिना मास्क पकड़े गए थे एक से बढ़कर एक दलिले और बहाने यकिन दिलानी की कोशिश की कि हम तो कोरोना को हराने निकले थे बीच में पता नहीं कैसे मास्क खिसा गया कुछ लोग गलती मानते दिखे तो कुछ दबंगई दिखाते भी दिखे मास्क मैंने लगा रहा था था फाउन आ रहा था एक बात करेंगे अब गलती होगी ना पुलिस का सिपाही कार में बैठा है बिना मास्क देखकर पुलिस ने रोका तो पलक जपकते ही कार लेकर फुर हो गया मास्क देखकर पार रहा है यह जो गाड़ी है इसको रोकी गई है और इसमें मास्क देखकर पहने है और बाकाईदा इसमें दिल्ली पुलिस के जवान है वो भी बैठे हुए है तो यह देखे अभी ने रोकनी की यहाँ पर कोशिश की जारी है लेकिन अब यह रुकते है य आज सुबह से ही दिल्ली पुलिस और सिविल डिफेंस के लोग दिल्ली में जगा जगा जम गए शुरू हो गई मास्क की जान कुछ लोगों ने तो पुलिस और मीडिया के कैमरों को देखते ही दोड लगा दी दिल्ली में मास्क ना लगाने पर जुर्माना भले ही चार नहुगा.